Hare Krishna. तो आज हम Bhagavad Gita के पहले अध्याय के छठे श्लोक पर चर्चा करेंगे। और ये श्लोक क्या है? yudhāmanyuश्च विक्रान्त उत्तमौजाश्च वीर्यवान् सौभद्रो द्रौपदेयाश्च सर्व एव महारथा। ये दुर्योधन ही ये बोल रहा है अभी द्रोणाचार्य जी को। आ, और आगे के जो टोटल एक्चुअली पांडवों की सेना में काफ़ी सारे maharathi थे, लेकिन यहाँ जो मुख्य महारथियों के नाम जो गिनवाए हैं दुर्योधन ने, वो लगभग सत्रह maharathi हैं, एक्सक्लूडिंग Pandavas. Pandavas तो थे ही, लेकिन ये और जो हैं उनके नाम गिनवाए हैं उसने यहाँ पर। तो वो क्या कह रहा है? वो कह रहा है कि yudhāmanyuश्च विक्रांत, कि इस इनकी जो सेना में, पांडवों की सेना में yudhamanyu भी हैं, जो कैसे हैं? विक्रांत। विक्रांत मतलब बहुत बहुत ब्रेव मैन है। yudhāmanyuश्च विक्रांत उत्तमौजाश्च वीर्यवान, और इनकी सेना में uttamauja भी है जो वीर्यवान, बहुत शक्तिशाली है। ये जो थे yudhamanyu और uttamauja, ये दोनों सगे भाई थे। ये दोनों भाई भी लड़ रहे थे। और ये कौन थे, कहाँ से थे ये? ये आ, ये आ, पंचाल राज्य से थे, बिलोंग करते थे, जहाँ का राजा द्रुपद था। इसलिए कई लोगों का ऐसा कहना भी है कि ये शायद द्रुपद के ही पुत्र थे दोनों। वैसे तो द्रुपद के पुत्र थे धृष्टद्युम्न और पुत्री थी draupadi, और शिखंडी भी पुत्र था या थी, क्योंकि पहले बचपन में शिखंडिनी थी, फिर बाद में उसने अपना तपस्या से वरदान मांग के अपने आप को मेल में कन्वर्ट कर लिया था शिखंडी ने। तो ये इस तरह से है। तो ये दोनों भाई थे, पंचाल राज्य से बिलोंग करते थे, और यही वो दोनों भाई थे जिन्होंने Mahabharat के युद्ध में दुर्योधन से युद्ध किया था। दुर्योधन से युद्ध किया था, काफ़ी टाइम लगे रहे थे, लेकिन दुर्योधन ने इनको थोड़ा सा हिला दिया तो ये भाग गए थोड़ा सा कुछ टाइम के लिए। और फिर यही हैं जो जब दुर्योधन भागकर सरोवर में घुस गया था छुप छुपने के उद्देश्य से, ताकि भीम मुझे मार ना दे, तो तब यही दोनों ढूंढने गए थे, क्योंकि पांडवों पांडवों की सेना में कुछ ही लोग बचे थे Mahabharat के युद्ध के बाद, तो ये ये भी बचे थे। तो यही दोनों ढूंढने गए थे फिर दुर्योधन को सरोवर में। और ये जो दोनों थे, ये दोनों एक्चुअली बहुत ही शक्तिशाली योद्धा थे। इनसे इनसे बहुत डरते थे एक्चुअली जो लोग थे वहाँ के। हम्म एक्चुअली लिखा हुआ है कि गीता में लिख रहे हैं कि इनका जो एक्चुअली yudhamanyu जो थे, yudhamanyu अर्जुन के हमेशा लेफ़्ट पहिए की रक्षा करते थे रथ के, और जो uttamauja थे उनके भाई, वो दाहिने राइट पहिए की रक्षा करते थे। दोनों एक, एक साइड्स में रहते थे, अर्जुन की हमेशा रक्षा करते थे, अर्जुन के रथ की। और इनका जो वध है, इनका वध हुआ अश्वत्थामा के द्वारा अठारहवें दिन जब Mahabharat का युद्ध खत्म हो गया तब रात को आकर अश्वत्थामा ने इन दोनों का गला काट दिया। जैसे draupadi के पुत्रों का गला काटा तो इन दोनों को ही मार दिया। तो ये uttamauja और yudhamanyu है। और फिर नेक्स्ट लाइन आ रही है कि सौभद्रो, सौभद्रो मीन्स subhadra के पुत्र। subhadra के पुत्र कौन थे? abhimanyu. abhimanyu मतलब अर्जुन और subhadra से जो पुत्र हुए थे वो abhimanyu थे। तो abhimanyu को फाइटिंग की जो कला थी वो किसने सिखाई थी? वो बलराम जी ने सिखाई थी और अर्जुन ने, दोनों ने मिलकर सिखाई थी। बहुत बहुत तगड़ा वीरवान था वो, एक्चुअली बहुत शक्तिशाली maharathi थी, maharathi था वो। क्यों? इसीलिए उसने चक्रव्यूह में प्रवेश तो कर लिया था लेकिन उसको निकलना नहीं आता था, क्योंकि बचपन में उसने सुना था चक्रव्यूह के बारे में। जब उसकी माँ को, subhadra को भगवान कृष्ण चक्रव्यूह के बारे में बता रहे थे कुछ, तो उसने आधा सुन लिया था कि चक्रव्यूह में प्रवेश कैसे करना, लेकिन चक्रव्यूह को भेद कर निकलना कैसे है वो नहीं सुना था। इसलिए उसने चक्रव्यूह में प्रवेश तो कर लिया लेकिन मात खा गया, उसको निकलना नहीं आता था, इसलिए बेचारा मारा गया। तो ये abhimanyu है। और सौभद्रो द्रौपदेयाश्च, और draupadi के पुत्र भी हैं, दुर्योधन गिनवा रहे हैं। draupadi के पुत्र कौन है? draupadi के पांच पुत्र थे। एक्चुअली पांचों Pandavas ओं से एक एक पुत्र हुआ था। युधिष्ठिर महाराज से एक पुत्र हुआ था, उसका नाम था प्रतिविंदया। भीम से एक पुत्र हुआ था, उसका नाम था श्रुतासोम। अर्जुन से जो पुत्र हुआ था उसका नाम था srutakirti. नकुल से जो पुत्र हुआ था उसका नाम था शतानका। और जो सहदेव से पुत्र हुआ था उसका नाम था श्रुतासेन। जैसे भीम से ना, ऐसे श्रुतासेन। तो पांच पुत्र हुए थे draupadi के। ये draupadi के पांच पुत्र का भी यहाँ पे वर्णन आ रहा है इस श्लोक में। और सर्व एव महारथा, और द्रोणाचार्य को कह रहे हैं दुर्योधन कि ये तो मैंने कुछ ही महारथियों के नाम गिनवाए हैं, ऐसे और बहुत सारे maharathi हैं इनकी सेना में, इसलिए मुझे डर लग रहा है, इसीलिए मैं भागा भागा आपके पास आया हूँ। आप इस स्थिति को संभालिए और मुझे गाइड करिए। और फिर अगले श्लोक में वो और बताएगा। तो ये एक्चुअली ये जितने भी श्लोकास चल रहे हैं ये सब इन्फॉर्मेटिव श्लोकास हैं। मतलब इस पे लोग पूछते रहते हैं कि प्रभु जी ये कौन है, ये कैरेक्टर्स हमें तो पता ही नहीं है, ये है वो है। तो इसलिए इसलिए मैंने सोचा कि इन कैरेक्टर्स के ऊपर भी थोड़ी चर्चा की जाए, क्योंकि इसमें कोई ऐसे Srila Prabhupada तात्पर्य नहीं लिख रहे, लेकिन Mahabharat से देखकर फिर मैंने इन कैरेक्टर्स के बारे में देखा कौन कौन है, और फिर इसलिए मैं ये हम चर्चा कर रहे हैं, क्योंकि ये कैरेक्टर्स के बारे में थोड़ा पता होता है तो इंटरेस्टिंग सा रहता है, एक नॉलेज भी माइंड को चाहिए होती है। बाकी और आगे जब हम जाएंगे अध्याय 2 में खासकर, या अध्याय 1 के अंत में, तो वहाँ पर फिर एक अलग ही, वहाँ फिर थोड़े सी फिलॉसफी भी आ जाएगी। और तो ये आप याद कर सकते हैं ये चीज़ें इन्फॉर्मेशन पर्पज़ के लिए। Hare Krishna. Srila Prabhupada की जय।